जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel Kanhaiya GS world में। दोस्तों, आज से हम लोग एसएससी जीडी भर्ती 2024 के लिए हिंदी की क्लास करेंगे प्रैक्टिस सेट के रूप में, जो कि प्रीवियस ईयर पूछे गए क्वेश्चंस हैं। आप सबको पता होगा बहुत सारे शिफ्टों में एसएससी के एग्जाम होते हैं। तो आज का जो हमारा वीडियो है वह है क्लास नंबर वन। यदि आप लोगों को पसंद आया सीरीज तो वीडियो को हम लोग और कंटिन्यू करने वाले हैं। बिना समय गवाए चलिए शुरू करते हैं दोस्त आज का वीडियो। चैनल पे आप नए हैं तो एसएससी जीडी से संबंधित किसी भी प्रकार की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को भी दबा देना है। वीडियो को लाइक करके अपने साथियों तक शेयर कर देना है व्हाट्सएप और सभी ग्रुपों में, ठीक है। चलिए देखते हैं। और टेलीग्राम ग्रुप और चैनल पर भी आप जुड़ सकते हैं, आपको लिंक मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, या यही आपको सर्च कर लेना है टेलीग्राम पर। देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन आता है हमारा। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति उचित संज्ञा शब्द से करें। यहाँ पर खाली स्थान तरल अवस्था में होता है, तो बताइएगा तरल अवस्था में क्या होता है। तो यहाँ पर सुंदरी अगर हम लगाएंगे तो सुंदरी तरल अवस्था में होता है, वह तरल अवस्था में होता है, कुछ तरल अवस्था में होता है, पारा तरल अवस्था में होता है। तो एक बार आप लोग दिमाग लगाइएगा, यहाँ पर तरल अवस्था की बात कर रहा है तो क्या पारा जो है वह नॉर्मल टेम्परेचर पर यहाँ पर तरल अवस्था में होता है, ठीक है। अतः द्रव्यवाचक संज्ञा यहाँ पर है, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछ रहा है, स्वर्ग का पर्यायवाची शब्द इनमें से क्या होगा। स्वर्ग, स्वर्ग मतलब बताइए, स्वर्ग मतलब होता है देवों का लोक, सुरलोक। यहाँ पर सुरलोक भी लिख सकता है, ठीक है। सुर मतलब होता है देवता, लोक मतलब मतलब देवता का स्थान, लोक, तो सुरलोक भी उसका पर्यायवाची होगा, देवलोक भी होगा। इसके अलावा अन्य भी जैसे दिव्य धाम हो गया, ठीक है, और भी पर्यायवाची इसके होते हैं स्वर्ग के। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए सही होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस वाक्य में गंगा का सही पर्यायवाची शब्द का प्रयोग हुआ है। तो गंगा का सही पर्यायवाची शब्द का प्रयोग हुआ है, बताइए। तो देखिए गंगा की पर्यायवाची की बात करें तो आप नोट कर सकते हैं, जैसे गंगा हो गया, ठीक है, हम बोल रहे हैं आप नोट करिएगा। यहाँ पर हो जाएगा नदीश्वरी, ठीक है, नदीश्वरी बड़ा सा रहेगा, ठीक है। इसके अलावा और क्या होता है, जैसे होता है सुरसरी, सुरसरी। इसके अलावा होता है देव नदी, जाह्नवी, ठीक है, भागीरथी, भागीरथी। इसके अलावा नोट करिएगा विष्णुपदी होता है, त्रिपथगा होता है, देवपगा होता है, सुरसरिता होता है, अमरत रंगिनी होता है, ठीक है, जाह्नवी होता है। यह सब गंगा के पर्यायवाची शब्द हैं। तो यहाँ पर देखेंगे। और कालिंदी किसको कहा जाता है? तो कालिंदी नोट कर लीजिएगा, यमुना को कहा जाता है। तो इसका उत्तर ये सही नहीं है, सही मत समझिए, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर कह रहा है काल गंगा। काल गंगा यमुना को काला जल होने के कारण यमुना को कहा जाता है। देववती का जल अत्यंत पवित्र होता है, तो देववती ज्ञान बुद्धि को कहा जाता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? तिरसठ का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, क्योंकि देव नदी हमने आपको बताया इसका पर्यायवाची है, तो देव नदी जल का पवित्र होता है। देववती किसको कहा जाता है? तो ज्ञान बुद्धि को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया है, भारत देश के रहने वाले बहुत सारे लोग गौतम बुद्ध के अनुयायी थे। वाक्य में प्रयुक्त अनुयायी शब्द का अर्थ क्या होगा? तो अनुयायी आपने बहुत सुना होगा कि वह मेरा अनुयायी, हमारे अनुयायी हैं। अनुयायी मतलब क्या होता है? एक तरीके से अनुसरण करने वाला शिष्य या फिर अनुसरण करने वाले लोग, ठीक है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनुसरण करने वाला या प्रशंसक भी कह सकते हैं। और यहाँ पर बात करें विरोधी, तो आप समझ ही रहेंगे विरोध करने वाला, पूजा करने वाला पुजारी। और अनुयायी शब्द का अर्थ अनुसरण करने वाला शिष्य। और अनुगामी, देखिए यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होता है, अनुगामी मतलब होता है पीछे चलने वाला, ठीक है। तो कह रहा है कि बहुत सारे बुद्ध के अनुयायी, अनुगामी नहीं है, प्रशंसक हो जाएगा इसमें सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का आता है, वह वीर और साहसी पुरुष साधारण नहीं होते हैं, अपितु यानी कि बल्कि प्रतिभा से प्रयुक्त होते हैं। खाली स्थान में क्या भरा जाएगा? तो देखिए पैंसठ का सही जवाब हो जाएगा सामान्य, अपितु सामान्य प्रतिभा से युक्त होते हैं नहीं, कठोर एकदम नहीं, वीर पुरुष साधारण नहीं होते, ऐसा थोड़ी है कि कठोर रहेंगे, विलक्षण, और यहाँ पर कह रहा है बड़ी, तो पैंसठ का सही जवाब हो जाएगा सही विलक्षण। विलक्षण जो वीर साहसी पुरुष होते हैं साधारण नहीं होते बल्कि विलक्षण प्रतिभा से युक्त होते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। छसठ है, दादा दादी का सबके जीवन में पूजनीय स्थान है, स्थान होता है। उपरोक्त वाक्य में के किस भाग में अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द है? तो बताइए किसमें अशुद्ध शब्द है? तो देखिए साफ साफ पहचान आ गया पूजनीय। देखिए पूज्य हम कह सकते हैं, पूज्य पिताजी, पूज्य माताजी, लेकिन जब पूजनीय शब्द आएगा तो यहाँ पर आधा ज नहीं रहता है, पूजनीय होता है, ठीक है। तो यहाँ पर पूजनीय स्थान गलत हो जाएगा, सही जवाब होगा पूजनीय।
सड़सठ आता है, निम्नलिखित वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द का चयन विकल्पों में से कीजिए जो प्रमाण द्वारा सिद्ध न हो सके। तो जो प्रमाण द्वारा सिद्ध न हो सके उसे क्या कहा जाता है? अप्रमेय कहा जाता है। हमने आपने हाई स्कूल इंटर में बहुत प्रमेय सिद्ध किए हैं, तो क्या होती थी प्रमेय, लेकिन यहाँ पर सिद्ध नहीं होगी तो क्या हो जाएगा? अप्रमेय। अन अचिंत्य की बात करें तो इसका मतलब होता है चिंता करने योग्य जो ना हो। अद्वितीय यानी कि जिसके समान कोई दूसरा ना हो। अनिर्वचनीय मतलब होता है कि जो जिसका वर्णन, जिस कोई भी ऐसी वाणी हो वचन हो जिसको वर्णन के द्वारा न किया, व्यक्त न किया जा सके। अगला आता है जो अपनी जगह से न डिगे, वाक्यांश के लिए उचित शब्द बताइए दोस्त। तो क्या हो जाएगा बताइए? सही जवाब हो जाएगा जो अपनी जगह से न डिगे, अडिग। देखिए SSC GD में हिंदी क्या होती है? हिंदी आसान आती है और हिंदी में 20 में से आप लोग मतलब थोड़ा कम भी पढ़ेंगे तब भी 18 कर सकते हैं। यदि आप पढ़ के जा रहे हैं तो 20 बाई 20 या 19 तो आप सही करके ही आएंगे। एकदम नहीं कभी का पढ़ें तब भी आप 15 तक, 16 तक, 14 तक पहुंच सकते हैं। बाकी हिंदी पर थोड़ा फोकस कर लेंगे तो 20 में 20 आ ही जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यांश के लिए एक सार्थक शब्द चुनिए जिसे पार करना कठिन हो। तो जिसे पार करना कठिन हो बताइए क्या हो जाएगा? जिसे पार करना कठिन हो तो यहाँ पर हो जाएगा सिक्सटी नाइन का सही जवाब हो जाएगा पारंग। क्या क्वेश्चन है? तो जिसे पार करना कठिन हो इसके लिए क्या होता है? आ, जिसको पार करना कठिन हो, ठीक है, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? दुस्तर, दुस्तर। और यहाँ पर जो दिख रहा है आपको पारंगत यानी कि अपने कार्य में निपुण, दूरदर्शी, दूर तक की बात सोचने वाला। और यहाँ पर दत्तक मतलब गोद लिया पुत्र। नेक्स्ट आता है यहाँ पर, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, निम्नलिखित मुहावरों के लिए उपयुक्त सार्थक शब्द है। तो बहती गंगा में हाथ धोना, उम्मीद है इसका आप सबको पता है। बहती गंगा में हाथ धोने का क्या मतलब है? अवसर का फायदा उठाना, ठीक है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें दोस्त, यदि आप SSC GD की बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं तो बात करेंगे SSC GD के बेस्ट बुक के बारे में, जो कि है चक्षु पब्लिकेशन की। यह book complete study guide book है जो कि आपके परीक्षा में काफ़ी सहायक सिद्ध होगा। और इस बुक का रिव्यू आप यहाँ पर बुक का एक झलक इस पीडीएफ में देख सकते हैं।
संपूर्ण विषय सूची पाठ्यक्रम आपको मिलने वाला है। और जैसे यहाँ पर प्रीवियस ईयर जो भी पेपर हुए हैं आपको यहाँ पर वो भी मिलेगा और साथ ही साथ नीचे इसका डिटेल सोल्यूशन भी मिलने वाला है। जैसे यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर उत्तरमाला दिया है और नीचे इसका डिटेल सोल्यूशन भी दिया हुआ है। और बात करें इनका स्टडी गाइड बुक के साथ अन्य बुक भी आता है, जैसे यहाँ पर SSC GD का प्रैक्टिस सेट, ठीक है, यहाँ पर आपको सॉल्व पेपर और प्रैक्टिस सेट भी बीस मिलने वाला है, तो आप बुक को बाई कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे रखा है, या फिर आप अपने नज़दीकी पुस्तक भंडार से भी ले सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन पर वापस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेखांकित शब्द के स्थान पर सर्वोचित विकल्प चुनिए। ठीक है, कह रहा है आवश्यक काम में रत रहने के कारण मुझे अवकाश नहीं मिला। तो रत इसका मतलब क्या होता है, चलिए हम आपको बताते हैं। देखिए, रत मतलब क्या होता है, अत्यधिक व्यस्त, यानी कि आवश्यक काम में अधिक व्यस्त रहने के कारण मुझको अवकाश नहीं मिला। तो सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। अन्य की बात करें, विरक्त, विरक्त मतलब होता है कि सांसारिक मोह माया से मुक्त हो जाना। विलीन मतलब किसी में घुल जाना, मिल जाना, समा जाना। और आसक्त मतलब होता है, जैसे आसक्त मतलब किसी निर्भर होना किसी अन्य व्यक्ति पर, दूसरे के ऊपर एक तरीके से निर्भर होना। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आता है, लाल किला भारत की खाली स्थान इमारत है, वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति शुद्ध शब्द द्वारा कीजिए। तो लाल किला भारत की कैसी इमारत है, पकड़िए, ऐतिहासिक या फिर ऐसा ऐतिहासिक सही है, या ऐतिहासिक होता है, या फिर ऐतिहासिक होता है, बताइए। सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ए में कह रहा है कि क्या होगा, ऐतिहासिक, इस पर ऐ वाली मात्रा लगती है, ऐनक वाली। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, कह रहा है कि वाक्य में रेखांकित शब्द के स्थान पर सर्वोचित शब्द का चयन कीजिए। कह रहा है कि प्रत्येक भारतवासी को हिंदी का सामान्य ज्ञान होना चाहिए। ठीक है, तो सामान्य ज्ञान होना चाहिए। यहाँ पर ऑप्शन क्या दे रखा है, ऑप्शन ए है साहित्यिक, सामाजिक, व्यवहारिक, लौकिक। प्रश्न है सामान्य ज्ञान होना चाहिए, हिंदी का सामान्य ज्ञान। तो हिंदी का सामान्य ज्ञान कुछ तालमेल ठीक नहीं रह रहा है। हिंदी का क्या होना चाहिए, हिंदी का होना चाहिए व्यवहारिक ज्ञान। ठीक है, तो यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा, व्यवहारिक, यानी कि व्यवहार में प्रत्येक भारतवासी हैं तो ऐसा थोड़ी है कि उनको मतलब कि सॉरी यहाँ पर सही होगा व्यवहारिक। ठीक है, प्रत्येक भारतवासी की बात कर रहा है तो प्रत्येक भारतवासी को कोई ज़रूरी थोड़ी है कि साहित्य पूरा पढ़े, साहित्यिक ज्ञान हो, सामाजिक, लौकिक। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, व्यवहारिक, व्यवहार प्लस इक, यानी कि व्यवहार वाला।
नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑप्शन नंबर सॉरी 74, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य संज्ञा के प्रयोग की दृष्टि से शुद्ध है? संज्ञा की प्रयोग की दृष्टि से शुद्ध क्या है? रघुवीर मेरा अग्रज भाई है। अग्रज मतलब क्या होता है? बड़ा। अग्रज का अर्थ होता है आगे, बड़ा। अग्रज, अग्र मतलब आगे, अज मतलब जन्मा हुए, यानी कि अग्रज मतलब बड़ा भाई एक तरीके से। रघुवीर मेरा अग्रज बड़ा भाई है। देखिए जब अग्रज आ जाएगा तो बड़ा भाई लिखने का कोई मतलब नहीं है, इसका मतलब ये हो जाता है बड़ा भाई। रघुवीर मेरा अग्रज छोटा भाई है। भैया अग्रज मतलब आगे, यानी कि बड़ा भाई है छोटा भाई है, ये भी बैठ नहीं रहा है। कह रहा है कि रघुवीर मेरा अग्रज है, तो क्या है? सही यही है, क्योंकि रघुवीर मेरा यानी कि रघुवीर मेरा अग्रज मतलब बड़ा भाई, तो रघुवीर मेरा बड़ा भाई है, ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊंट के मुंह में पान भरना। कभी सुना है ऐसा मुहावरा? ऊंट के मुंह में पान भरना। रेखांकित वाक्यांश के स्थान पर शुद्ध वाक्यांश क्या होगा? तो देखिए ऊंट के मुंह में क्या होता है? जीरा देना। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या होगा? प्रचलित लोकोक्ति है, आप सब ने कभी ना कभी जरूर सुना होगा। तो सही जवाब क्या होगा? ऊंट के मुंह में जीरा देना, पानी उनी नहीं देना, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आपको देखिए कंप्रिहेंशन भी मिल सकता है आपके शिफ्ट में, कोई ज़रूरी नहीं है कि आ, हर शिफ्ट में मिले। यहाँ पर कुछ इस प्रकार से मिलेगा कि एक स्थान पे क्या भरा जाएगा, दो पर, ठीक है। और आपको प्रश्न वाला भी दे सकता है कंप्रिहेंशन दे करके इसका उत्तर छाटिए। चलिए हम लोग पढ़ लेते हैं। देखिए कह रहा है बाबा जी भी मनुष्य ही थे, अपनी वस्तु की खाली स्थान दूसरे के मुख में सुन दूसरे के मुख से सुनने के लिए उनका हृदय अधीर हो गया। घोड़े को खोलकर बाहर गए, खाली स्थान वायु वेग से उड़ने लगा। फिर खाली स्थान चाल देखकर खड़क सिंह के हृदय पर सांप गया। तो यहाँ पर क्या भरेगा? सांप लौट गया। अभी आगे देखेंगे। वह डाकू था और जो वस्तु उसे पसंद आ जाए उस पर उस पर खाली स्थान अपना अधिकार समझने लगता था। तो कह रहा है कि एक स्थान पर क्या भरा जाएगा, तो आप एक बार ऑप्शंस पढ़ लीजिए, नाम, बुराई, प्रशंसा, निंदा। चलिए पहला वाला देखते हैं। अपनी वस्तु की प्रशंसा दुख, अपनी वस्तु की निंदा दूसरे के मुख से सुनने के लिए उनका हृदय अधीर हो गया। तो निंदा तो सुनेगा नहीं कोई दूसरे के मुख से, अपनी प्रशंसा ही सब सुनना चाहते हैं। तो क्या होगा? अपना ठीक है, तो सब अपनी क्या सुनना चाहते हैं? प्रशंसा। तो अपनी प्रशंसा सुनने के लिए, दूसरों के मुख से सुनने के लिए उनका हृदय क्या हो गया? अधीर हो गया। अब कह रहा है घोड़े को खोलकर बाहर गए। फिर दूसरे में क्या भरा जाएगा? दूसरा में कह रहा है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, मनुष्य बैल घोड़ा बाबा। तो कह रहा है कि वायु वेग से उड़ने लगा, तो क्या उड़ने लगा? बाबा उड़ने लगे? नहीं। बैल नहीं, क्या होगा? घोड़ा वायु वेग से उड़ने, घोड़े को बाहर खोल कर गए हैं तो उड़ेगा क्या? ऑप्शन बी क्या दिया है? तो जब घोड़े को खोल कर बाहर गए हैं तो घोड़ा यहाँ पर भरा जाएगा, घोड़ा वायु वेग से उड़ने लगा। ठीक है, कह रहा है चाल देखकर खड़क सिंह के हृदय पर, तो तीन स्थान पे क्या होगा? तो तीन वाला प्रश्न हम लोग देखते हैं। कह रहा है कि तीसरे स्थान के लिए पूर्ति के लिए सर्वाधिक उचित शब्द क्या होगा? उसकी, मेरी, किसकी, सबकी। उसकी, मेरी, किसकी, सबकी। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं क्या होगा। उसकी चाल देखकर खड़क सिंह के मन पर सांप लौट गया। तो किसकी उसकी तो रहेगा नहीं, यहाँ पर क्या होगा उपयुक्त शब्द? उसकी चाल देखकर। ठीक है, तो अठहत्तर का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, उसकी चाल देखकर। अब यहाँ पर क्या है, चार स्थान पर क्या आएगा? चौथे नंबर पर चौथा क्या आएगी? क्या लौट गया? सांप लौट गया। ठीक है, तो यहाँ पर रहेगा लौट गया। अब कह रहा है वह डाकू था जो वस्तु उसे पसंद आ जाए उस पर खाली स्थान अपना अधिकार समझता था। तो देखेंगे पांचवा में क्या है, सर्वाधिक उपयुक्त, वह मुझे हम मैं, वह मुझे हम मैं। ठीक है, तो अस्सी में क्या होगा? उस पर यहाँ पर क्या होगा? अपना अधिकार समझता था। उस पर एक बार फिर ऑप्शन देखेंगे, नीचे रुक जा रहा है, उस पर वह। ठीक है, तो यानी कि उस पर वह अपना अधिकार समझने लगता था, समझता था, तो यहाँ पर वह भराएगा। आसान है, आपके सामने जब पढ़ेंगे तो क्वेश्चन दिखेगा ऊपर से नीचे तक, तो और भी जल्दी लग जाएगा। बाकी बीस सही क्वेश्चन तो पूछे जाते हैं, तो बीस क्वेश्चन में से आपके कितने सही हुए हैं? बीस में से, यानी आप यदि सत्रह अट्ठारह से ऊपर जा रहे हैं तो आपका बहुत बढ़िया स्कोर है। बाकी चौदह पंद्रह सोलह पर लटक रहे हैं तो थोड़ी मेहनत ज़रूर करिए। बाकी आपको यह कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट क्लास भी आएगा, आपको पसंद आए तो ठीक है। मिलते हैं दोस्त नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। जय हिंद।